Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, ये है केला बनाना जो बहुत ज़्यादा पक चुका है। तो आज हमारी रेसिपी बनेगी इस पके हुए केले से। आओ देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले हम ये केला लेंगे और इस केले को अच्छे से छील लेंगे और छील कर इसके छोटे छोटे पीस कट कर लेंगे कुछ इस तरह से। तो ये मैंने केले के छोटे छोटे पीस कट कर दिए हैं। अब एक फोक से इसे हम पूरा पील कर देंगे। तो इसे पूरा पील करके हम बनाएंगे आज की रेसिपी। तो जो है banana cake. तो इस केले में आप डालेंगे पाँच चम्मच चीनी। आप चाहें तो पिसी हुई भी डाल सकते हैं और साबुत भी। और इस चीनी को डालने के बाद इसे हमें अच्छे से बीट करना है, मिक्स करना है कि चीनी और केला अच्छे से मिक्स हो जाए। तो अगर आप कुछ भूल रहे हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और यूज़फुल लग रही हो तो शेयर भी कर दें। और जो न्यू आज मेरे चैनल पे आ रहे हैं तो वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से बात करते हुए ये केला और चीनी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। जिस केले को हम सोच रहे थे फेंकने की, आज उसी से बन रहा है banana cake, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पक गया था लेकिन ख़राब नहीं हुआ था अभी। तो इस बनाना और चीनी को मिक्स करने के बाद हम लेंगे maida. आप चाहें तो इसे आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं डाल रही हूँ maida. तो मैंने एक बड़ा बनाना लिया था और उसमें एक कटोरी maida डाल दिया। तो एक maida कम से कम होगा सौ ग्राम। अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। तो maida, केला, चीनी को अच्छे से मिक्स कर देंगे कुछ इस तरह से। तो अब ये केला, maida, चीनी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब डालेंगे इसमें हम baking soda. तो ये जो हमने आधा चम्मच baking soda डाला है उसमें हम डाल देंगे आधा कप दूध और दूध डालकर अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी हमारा केक बैटर हो गया अच्छे से तैयार। अब हम लेंगे केक मोल्ड। आप चाहें तो इसे कढ़ाई में भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे आज बना रही हूँ microwave में। तो ये जो मेरा केक मोल्ड है ये है सिलिकॉन का। तो इसमें हम ये सारा बैटर डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, डालने से पहले एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेना और फिर इस सारे केक बैटर को केक मोल्ड के अंदर डाल देना। आप इसे चाहे कढ़ाई में बना रहे हो या बना रहे हो microwave में, ये प्रोसीजर आपको ज़रूर फॉलो करना है। तो ये मैंने सारा केक बैटर डाल दिया है मोल्ड में और अब हमारा जो microwave है आज मैं उसे नॉर्मल मोड पे यूज़ करूँगी। तो सबसे पहले इस केक मोल्ड को जिसमें हम केक बैटर डाल चुके हैं उसे इस तरह से टैप कर देंगे जिससे इसमें कोई एयर बबल ना हो। तो अब ये केक बैटर हो गया बिल्कुल तैयार microwave में जाने के लिए। तो ये है मेरा सैमसंग का microwave. तो जो मैं आज इसे पाँच मिनट में बनाऊंगी क्योंकि मैं इसे आज नॉर्मल माइक्रोवेव मोड पे बना रही हूँ, ना कि कन्वेक्शन पे। तो ये मैंने माइक्रोवेव दबा दिया है और अब इसे फाइव मिनट के लिए हम स्टार्ट कर देंगे। तो मेरा माइक्रोवेव हो गया स्टार्ट और अब फाइव मिनट में हमारा माइक्रोवेव banana cake बनके होने वाला है तैयार। तो फ्रेंड्स फाइव मिनट्स हो गए हैं, अब इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो ये आपको दिख रहा होगा कि कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है। इसने मोल्ड को चारों तरफ से बिल्कुल छोड़ दिया है। तो अब इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। तो अब एक हम प्लेट लेंगे और उस प्लेट को इस केक मोल्ड के ऊपर कुछ इस तरह से रखेंगे और इसे पलट देंगे और अब ऊपर से टैप करते हुए मोल्ड को ऊपर से हटा देंगे। तो फ्रेंड्स देखो कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है हमारा banana cake. ये एकदम स्पंजी और सॉफ्ट बना है। मैं अभी आपको कट करके दिखाती हूँ, पर उससे पहले मैं इसे एक बार सीधा कर देती हूँ। तो ये मैंने केक को कर दिया सीधा। अब हम एक चाकू से इसे कट करेंगे। तो ये देखो banana cake के कितने अच्छे से पीस कट के तैयार हुए हैं और ये सिर्फ विश्वास मानिए फाइव मिनट में बन के तैयार हुआ है। और ये मैंने इसलिए अलग नहीं किया कि आपको दिखाऊं कि ये कितने अच्छे से सॉफ्ट और स्पंजी केक जालीदार बन के तैयार हुआ है। अब मैं इसके सारे पीस कट करती हूँ। अगर आपको मेरे केक की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो न्यू मेरे साथ जुड़ रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साइड में बने हुए बेल के आइकॉन को भी दबा लें, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से पहले मिलता रहे। तो फ्रेंड्स मैं चलती हूँ, एंजॉय Geeta Singh.